हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं नवीन मिश्रा। मैं इस चैनल पर ignou के previous year question paper solve करता रहता हूं, BCA कोर्स के और MCA कोर्स के। इसी सीरीज़ में मैं आज mcs 011 का JUNE 2023 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करूंगा। This is the second part of the previous video. मैंने प्रीवियस वीडियो में mcs 011 के फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट किए थे। इस वीडियो में मैं नेक्स्ट थ्री क्वेश्चंस थ्री, फोर और फाइव कंप्लीट करूंगा, उनके सॉल्यूशंस प्रोवाइड करूंगा। इस वीडियो को देखने से पहले आप लोगों को रिक्वेस्ट होगी कि आप मेरा पिछला वीडियो जरूर देख लें, जिसमें कंपलसरी क्वेश्चन वन और टू के सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं। और इस वीडियो में मैं Q three, Q four, five को सॉल्व करने जा रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। तो ठीक है, चलते हैं हम अपने अपने वीडियो पे। ठीक है, तो पार्ट टू शुरू कर रहे हैं हम। क्वेश्चन पेपर की तरफ चलते हैं पहले। तो हमारा क्वेश्चन पेपर था ये, इसका फर्स्ट और सेकंड पार्ट हो चुका है। थर्ड पार्ट शुरू करते हैं। थर्ड पार्ट में उसने क्या पूछा है, उसने पूछा है कि भाई आप ऐसे करो, मुझे इन दोनों का डिफरेंस बता दो और इसका क्या आंसर होगा ये बताना है। तो यार ये a plus plus और ++a क्या होता है, ये यूनरी और बाइनरी ऑपरेटर्स होते हैं। ठीक है, चलते हैं अपनी पीपीटी की तरफ। तो मैंने यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व किया हुआ है। पहली चीज़ तो a plus plus और प्लस प्लस का डिफरेंस क्या है। तो भाई यार जो ये जो a plus plus है ना, ये पोस्ट इंक्रीमेंट होता है। आपने a पहले लिख दिया है, प्लस प्लस बाद में लिख रहे हो, प्लस प्लस बाद में लिख रहे हो तो ये पोस्ट हो जाएगा, और अगर पहले लिख दोगे तो ये प्री हो जाएगा। ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, a की पुरानी वैल्यू ही यूज की जाती है और प्लस प्लस बाद में किया जाता होता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है। यहाँ पे a की लेटेस्ट वैल्यू प्लस होने के बाद जो आंसर आ रहा है उसको यूज किया जाता होता है। ये दोनों इंक्रीमेंट ऑपरेटर्स हैं, तो ये गिवन वैल्यू को एक ही बढ़ाएंगे, as I have written here. ठीक है ना। तो ये ओरिजिनल वैल्यू ऑफ ए उठाएंगे और इंक्रीमेंट कर देंगे। तो a plus plus और ++a में डिफरेंस ये है कि ये पहले a की वैल्यू यूज करता है फिर प्लस करता है, ये पहले वैल्यू को प्लस करता है और फिर a की वैल्यू को यूटिलाइज करता है। अब चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। तो प्रोग्राम था ये, ठीक है ना। तो ये देखो, ये सी प्लस प्लस किया हुआ है और ये चीज़ की हुई है। देखिए इसमें हो क्या रहा है, जब तुमने लिखा है a equals to C plus plus, तो आपने इस लाइन में कंपाइलर को दो टास्क करने को दे दिए। पहला टास्क यार c का वैल्यू a में डाल दे और दूसरा टास्क इसको प्लस प्लस कर दे। सो पहली टास्क है मूव करनी है c की वैल्यू a में, और दूसरी टास्क है कि प्लस प्लस करनी है। तो यहाँ पे कंपाइलर को ये देखना पड़ेगा कि मैं पहले कौन सा टास्क करूँ, ये वाला या ये वाला। तो वो प्लस प्लस ऑपरेटर है, बाद में लगा है, तो इसको बाद में करेगा। तो वो क्या करेगा, c का वैल्यू जीरो वो a में पास कर देगा, तो a का करंट वैल्यू हो गया है जीरो। और अब c प्लस प्लस करेगा, c प्लस प्लस करने के बाद जीरो प्लस वन वन हो गया, तो c में एक सी की वैल्यू वन हो गई है, जीरो से प्लस प्लस होकर वन हो गई है। जब इस ऑपरेशन को परफॉर्म किया गया, आपने लिखा है a plus B plus plus, तो यहाँ पे दो ऑपरेशंस हैं, एक है प्लस करो और एक है बी के करंट वैल्यू में एक ऐड कर दो। तो यहाँ पे भी ये पोस्ट है तो ये बाद में करेगा इस पोस्ट को। बाद में करने से क्या होगा, ए की करंट वैल्यू क्या है हमारी जीरो, बी की वैल्यू क्या है हमारी टू, जीरो प्लस टू क्या क्या आ गया टू, तो ए की करंट वैल्यू हो गई टू, ए की ये वैल्यू चेंज होकर हो गई है टू। और फिर बी प्लस प्लस चला है, एंड में बी प्लस प्लस चला है, तो प्लस प्लस करने से क्या हुआ, बी का वैल्यू था हमारा two, two plus one three, तो बी का वैल्यू हो गया है हमारा थ्री। अब अगर मैं इन तीनों वैल्यूज को प्रिंट करूंगा तो ए टू, बी थ्री और सी वन प्रिंट होगा, एज आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये आपका एक क्वेश्चन था, ट्रिकी क्वेश्चन था, थोड़ा सा सिंपल था पर समझने वाला था। तो अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन उसका था कि यार आप conditional ऑपरेटर्स बताओ क्या होते हैं विद एन example. तो यार conditional operator जो होता है वो टर्नरी ऑपरेटर होता है, ये वाला क्वेश्चन मार्क और कॉलन वाला। टर्नरी ऑपरेटर या conditional operator दो वैल्यूज को कंपेयर करके डिसाइड करता है कि कौन से एक्सप्रेशन को कंसिडर किया जाए। तो कंडीशन में ये होता है कि हम दो वैल्यूज को कंपेयर करते हैं, अगर ये वैल्यू ट्रू है, अगर ये कंडीशन ट्रू रिजल्ट देती है तो क्वेश्चन मार्क वैल्यू को उठा के रिजल्ट में सेव कर दिया जाएगा इस तरफ। और अगर ये कंडीशन फॉल्स है, अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो कॉलन वाली वैल्यू उठा के रिजल्ट में डाल दी जाएगी। So what I am saying is result is equals to expression one और result is equals to expression two, which one of this condition will run is decided on the based of this condition. Okay, तो ये टर्नरी ऑपरेटर होता है, ठीक है ना। इसको conditional operator भी कहते हैं। क्वेश्चन मार्क सिंबल से यूज किया जाता है। तीन ऑपरेंड लेगा, पहली कंडीशन, फिर एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू। और इसका प्रोग्राम, इसकी मदद से मैं ग्रेटेस्ट बिटवीन टू नंबर का प्रोग्राम कर सकता हूं। तो मैंने ए बी वेरिएबल लिए, ए बी का वैल्यू पूछा यूजर से, तो मैंने वैल्यू डाला है पच्चीस और बत्तीस। ए के अंदर पड़ा है पच्चीस और बी के अंदर पड़ा है बत्तीस। अब मैंने कहा result equals to this condition, तो इसका मतलब यह है रिजल्ट इक्वल्स टू, या तो आप इसकी वैल्यू कॉपी करोगे या आप इसकी वैल्यू कॉपी करोगे। किसकी वैल्यू कॉपी करोगे ये कंडीशन बताएगा। ए ग्रेटर देन बी, क्या ए बी से बड़ा है? नहीं, ये कंडीशन फॉल्स होगी। क्योंकि ये फॉल्स होगी तो कॉलन बी चला, बी का वैल्यू रिजल्ट में ले आया, दैट इज थर्टी टू आपके रिजल्ट में चला गया, यहाँ पे आ गया थर्टी टू। और जब मैंने प्रिंट कराया ग्रेटेस्ट वैल्यू तो उसने कहा इन दोनों में से ग्रेटेस्ट थर्टी टू था। So this is how your ternary operator works. आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन था दस मार्क्स का, काफी कुछ मिक्स कर दिया उसने। for loop बताओ, डू और while loop से उसका डिफरेंशिएट करो, प्रोग्राम लिखो, फिर break statement बताओ। है पर यह आसान। तो भाई for loop क्या होती है?
For loop आप लोगों को बेसिक्स पता होने चाहिए इसकी, ये बहुत ज़रूरी है स्टार्टिंग में ही। कहता है ये भी एक कंट्रोल स्ट्रक्चर है, मतलब कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट्स में आता है, जो एक ब्लॉक ऑफ कोड को रन करने के लिए बार-बार आप एग्जीक्यूट करते हो। जैसे आप एक printf करना चाहते हो, printf हाई, अगर आप इस हाई को प्रिंट करना चाहते हो 100 टाइम्स या 10 टाइम्स, तो आप इसको for loop के अंदर रख सकते हो, ठीक है ना। So it's commonly used for iterating over a range of values, जैसे 1 से लेकर 10 तक, या एरे में जो एरे बनता है आपका 0 से लेकर एन तक का उसके लिए, या फिक्स नंबर ऑफ लाइंस को चलाने के लिए इसको यूज किया जाता होता है। ये इसका सिंटेक्स है, for loop, then ये गोल ब्रैकेट शुरू होगा, then initialize followed by semicolon, फिर कंडीशन सेमीकोलन, फिर इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट पार्ट, ब्रैकेट बंद हुई, ये लूप हो गई। इस लूप के अंदर करना क्या है वो आप इसके अंदर लिखोगे, करली ब्रेसेस के अंदर आप लूप को एक्सप्लेन करोगे, ठीक है ना। अब मैंने ये for loop का एक सिंपल प्रोग्राम कर दिया है। For loop क्या है, एक फंडामेंटल कंस्ट्रक्टर C Language का, ठीक है ना। रेपिटेटिव टास्क को परफॉर्म करने के लिए हम इसको यूज करेंगे। तो ये हमने एक for loop का एग्जांपल लिख दिया है जिसका आउटपुट 1 से 10 तक का आ जाएगा। फिर उसने फॉर और while loop, do while loop का डिफरेंस बताया था। यार for loop जो होता है वो एंट्री लेवल लूप होता है, किसी ब्लॉक के अंदर घुसने से पहले कंडीशन टेस्ट होगा एंट्री लेवल। एग्जिट लेवल होगा ब्लॉक से बाहर निकलते हुए हम चेक करेंगे हमारी कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कंडीशन एग्जीक्यूट, ब्लॉक एग्जीक्यूट करने से पहले टेस्ट होती है, यहाँ पे बाद में टेस्ट होती है। अब ये चीज है कि यहाँ पे लूप ब्लॉक बिल्कुल भी नहीं चलेगा अगर आपकी कंडीशन पहली बार ही फॉल्स हो गई। मान लो यहाँ पे आई की वैल्यू मैं 1 की जगह 11 कर देता हूं, तो ये बिल्कुल भी प्रिंट नहीं करेगा, कोई आउटपुट नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि पहली बार ही आपकी ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। लेकिन do while loop exit level होने की वजह से एक बार तो चलेगी ही चलेगी, चाहे आपकी आई की वैल्यू 11 हो तब भी वो एक बार 11 जरूर प्रिंट करेगा और उसके बाद स्टॉप करेगा। For loop आप तब यूज करते हो जब आपको पता होता है कि आपकी लूप कितनी बार चलेगी, आपको एडवांस में पता है कि 10 तक लूप चलानी है या 5 तक लूप चलानी है। While loop ज्यादा वर्सेटाइल है, ठीक है ना। जब आपको आइटरेशंस पता नहीं होती तब आप do while loop को यूटिलाइज या while loop को यूटिलाइज कर सकते हो। ओके, तो ये मैंने डिफरेंस समझाने की कोशिश करी है। ये प्रोग्राम है, 1 से लेकर 10 तक की काउंटिंग है और सिंपल प्रिंट कराया है, तो इसका आउटपुट 1 से 10 तक का आएगा। I can write the same program using do while loop. तो do while loop में मैंने क्या किया, आई इक्वल टू 1 यहाँ पे लिख दिया, फिर डू कर दिया, आई प्लस प्लस printf के बाद कर दिया, और ये कंडीशन जो शुरू में थी वो एंड में कर दी। तो पहले आई का ब्लॉक बना, आई का ब्लॉक बना जिसकी वैल्यू 1 हो गई, फिर उसने 1 को प्रिंट किया, प्रिंट करने के बाद प्लस प्लस किया 2, फिर चेक किया 2 लेस देन इक्वल टू 10 है, हाँ है, फिर अंदर घुस जाएगा, 2 प्रिंट करेगा एंड सो ऑन।
अब इन दोनों सिचुएशंस में अगर मैं आई का वैल्यू 11 कर दूं, मान लो यहाँ पे आई की वैल्यू 11 है, तो 11 लेस देन इक्वल टू 10 नहीं है, इसका आउटपुट कुछ भी नहीं आएगा, इसका आउटपुट बिल्कुल कुछ नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पे अगर आई की वैल्यू 11 है तो नीचे आके 11 वो प्रिंट करेगा, फिर चेक करेगा प्लस प्लस करके 12, 12 लेस देन इक्वल टू 10 है तब स्टॉप करेगा। तो ये for loop और do while loop का एक डिफरेंस प्रोग्राम के थ्रू भी समझाया हुआ है। फिर उसने पूछा था हमें break statement क्या होता है। तो यार ब्रेक जनरली लूप में स्विच केस में लगती है रोकने के लिए। सो break statement एक कंट्रोल स्टेटमेंट है जो लूप के अंदर या स्विच के अंदर लगती है। ज़्यादातर लूप को प्रीमेच्योरली मतलब इन बिटवीन रोकने के लिए काम यूज किया जाता है, या स्विच केस के बाकी केसेस को रोकने के लिए काम किया जाता है। जैसे कि ये प्रोग्राम हमने लिखा है, वैसे तो लूप 1 से 5 तक चलेगी, लेकिन 3 पे ब्रेक लगा है तो प्रीमेच्योरली आपकी लूप रुक जाएगी, 5 तक नहीं जाएगी, 3 पे ही रुक जाएगी, ठीक है ना। इससे आपके प्रोग्राम की एफिशिएंसी, फालतू का कोड चलाने से बचने का एक तरीका है आपका break loop, break statement. So break statement for loop और स्विच केस में लगती है। <clears throat> प्रीमेच्योरली अपनी लूप को या स्विच केस को रोकने के लिए आप break statement को यूज करते हो, ठीक है ना। तो इसी के साथ हमारा थर्ड पार्ट खत्म हो गया है। हम चलते हैं अब फोर्थ पार्ट पे। फोर्थ पार्ट में उसने एक प्रोग्राम दिया था, उसने कहा था, कहता है स्ट्रक्चर बनाओ, एक स्ट्रक्चर बनाओ C Language का, जिसके अंदर आप gross salary और net salary कैलकुलेट करोगे। अगर आपको basic salary, DA dearness allowance, TA travelling allowance और डिडक्शंस दी होंगी तो। तो इसमें प्रोग्राम ही करना था, कोई थ्योरी नहीं थी। तो ये रहा आपका प्रोग्राम। स्ट्रक्चर बनाना था तो मैंने क्या किया, स्ट्रक्ट एम्प्लॉय, मैंने एम्प्लॉय का नाम पूछ लिया, Basic डीए टीए के लिए मैंने फ्लोट वेरिएबल ले लिए, डिडक्शंस gross salary और net salary के लिए भी वेरिएबल्स ले लिए। स्ट्रक्चर यहाँ पे बंद हो गया। फिर मेन फंक्शन शुरू किया। ये स्ट्रक्चर का ऑब्जेक्ट बनाया है मैंने, ये एम्प्लॉय। तो स्ट्रक्चर्स को तब तक आप यूज नहीं कर सकते जब तक आप उनका ऑब्जेक्ट नहीं बनाते। तो मैंने यहाँ पे वो ऑब्जेक्ट बनाया है। ऑब्जेक्ट बनाने के बाद क्या हुआ है, ये आपका ब्लॉक बन गया है और इस ब्लॉक के अंदर, इस ब्लॉक के अंदर नेम, सॉरी, इस ब्लॉक के अंदर आपके नेम, इस ब्लॉक के अंदर आपके name, basic salary, DA, TA, ये सारे वेरिएबल ब्लॉक बन गए हैं। इनकी वैल्यूज पूछनी शुरू करी है मैंने printf scanf में। तो सारी वैल्यूज मैंने इनपुट करवा ली printf scanf लगा के। जब आपने स्ट्रक्चर के थ्रू कॉल करना है तो स्ट्रक्चर ऑब्जेक्ट का नाम followed by dot and then the member name. तो सारी वेरिएबल्स की वैल्यू पूछ ली, फिर मैंने कंटिन्यू किया है, फिर मैंने लगाया है फॉर्मूला।
कि भैया gross सैलरी इसकी कैसे निकलेगी, basic plus D A plus T A, total करके gross सैलरी निकाल दे। net salary कैसे निकलेगी, जो डिडक्शंस थी वो माइनस कर दे ताकि आपकी net salary निकल जाए। तो दो फॉर्मूले लगाए और फिर इन सब चीज़ों को प्रिंट करवा दिया। तो ये मैंने प्रोग्राम के आउटपुट लिखी है, मैंने नाम लिखा अजय, बेसिक सैलरी पंद्रह हज़ार डाली है, डी ए टी ए पाँच हज़ार छः हज़ार और डिडक्शन तीन हज़ार की डाली है। तो उसने प्रिंट कराना शुरू किया, इस लाइन से एम्प्लॉय नेम अजय प्रिंट हुआ, इस लाइन से बेसिक सैलरी प्रिंट हुई। परसेंट डॉट टू एफ का मतलब ये है कि फ्लोट वैल्यू में अगर तेरे को फ्रैक्शन पार्ट मिलता है thirty six point two nine four three, तो तुम दो डिजिट तक ही डिस्प्ले करना, उसके बाकी वाले डिस्प्ले मत करना। तो उसने पॉइंट जीरो जीरो साथ में डिस्प्ले किया है। And I repeated this for dearness allowance, travel allowance, deductions, gross salaries and net salary. तो आप ये देख सकते हो, ठीक है। और ये सारा आपका कैलकुलेशन हो गया है। पंद्रह पाँच बीस बीस छः छब्बीस, छब्बीस हज़ार उसका gross सैलरी था, उसमें से डिडक्शन हो गई तीन हज़ार की, तो छब्बीस माइनस तीन तेईस हज़ार, तेईस हज़ार आपका net salary हो गया। तो ये आपका प्रोग्राम था, ठीक है ना। ये फर्स्ट पार्ट है, प्रोग्राम बड़ा था तो ये नेक्स्ट पार्ट में उसका ये स्क्रीनशॉट ये वाला, और फिर मैंने आउटपुट लिखी है। ये आपका स्क्रीनशॉट है दूसरा, और ये आपकी आउटपुट है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या था? अगला क्वेश्चन था फोर्थ का बी पार्ट। छोटे छोटे टॉपिक्स थे, रिटर्न, मैलोक, इज अपर और इज क्लोज को, एफ क्लोज को एक्सप्लेन करो। तो फटाफट चलते हैं इन पे। या रिटर्न होता है रिटर्न स्टेटमेंट। आपने दो फंक्शन बनाए हैं, ठीक है ना। एक फंक्शन है मेन आपका, ये मेन फंक्शन है, और एक फंक्शन है आपका ऐड, तो ये ऐड फंक्शन है। मेन फंक्शन ने ऐड फंक्शन को कॉल किया लिख के, जब कॉल किया तो कंट्रोल यहां से यहां ट्रांसफर हुआ, ट्रांसफर होने के बाद ये वापस आ जाता है यहां पे, जिसको हम बोलते हैं रिटर्न। रिटर्न जो रिटर्न करेगा, क्या वो कोई वैल्यू रिटर्न करेगा कि खाली रिटर्न करेगा, वो रिटर्न टाइप ही बताती है। फंक्शन के साथ फंक्शन की एक रिटर्न टाइप मेंशन की जाती है जो ये बताती है कि फंक्शन किस तरीके की वैल्यू रिटर्न करेगा। अगर आपने वॉइड लिख दिया है तो मतलब किसी तरीके की वैल्यू रिटर्न नहीं होगी, और अगर आपने रिटर्न टाइप वॉइड के अलावा कुछ भी लिखी है, इंट कैर फ्लोट डबल, तो ऐसे में आपकी फंक्शन के अंदर रिटर्न स्टेटमेंट का होना जरूरी हो जाता है, ठीक है ना। रिटर्न को लिखने का तरीका ये सिंटैक्स है रिटर्न को लिखने का। रिटर्न टाइप में आप किसी भी डाटा टाइप को यूज कर सकते हो, ठीक है ना। अगर रिटर्न टाइप नहीं बताओगे तो बाय डिफॉल्ट वो इंट को कंसिडर करेगा, तो बाय डिफॉल्ट इंट है, नहीं तो आप इनमें से किसी भी वर्ड को एज रिटर्न टाइप यूज कर सकते हो, ठीक है ना। वर्ड लिखोगे तो वो एम्प्टी मानेगा, ठीक है। और ये मैंने रिटर्न करने वाला एक प्रोग्राम किया है। इसमें हमने क्या किया है, मेन फंक्शन ने क्या किया, एक रिजल्ट वेरिएबल बनाया और ऐड वेरिएबल बनाया। तो ये मेन फंक्शन बना, मेन फंक्शन ने कहा यार फाइव और थ्री वैल्यूज हैं, रिजल्ट ये वैल्यू ले ले, ऐड ये वैल्यू ले ले और इसका रिजल्ट मुझे दे दे। तो ऐड ने क्या किया, फाइव यहाँ पे डाला, थ्री यहाँ पे डाला ए बी में, फाइव प्लस थ्री इसने किया यहाँ पे, फाइव प्लस थ्री किया और इसका आंसर वापस भेज दिया, इसका आंसर था एट। इस एट आंसर को रिजल्ट वेरिएबल ने स्टोर कर लिया, ठीक है ना। तो रिजल्ट वेरिएबल में एट आ गया और बाद में मैंने इस रिजल्ट को प्रिंट करवा लिया है और ये आपके प्रोग्राम की आउटपुट है, ठीक है ना। तो ये रिटर्न स्टेटमेंट है और ये रिटर्न टाइप मैंने मेंशन करी हुई है। आई होप आप लोगों को समझ लग गया होगा। चलते हैं हम अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक था मेलॉक फंक्शन क्या होता है। जब भी डायनामिक मेमोरी एलोकेशन करना होगा C Language में तो मेलॉक फंक्शन को यूज किया जाएगा। जब आप एरे बनाते हो, एरे एक फिक्स एलोकेशन करता है, स्टैटिक एलोकेशन करता है। जैसे उसने पांच का ब्लॉक बना दिया, जो आपने पांच का ब्लॉक बनाया है ना इसको तुम बढ़ा सकते हो ना तुम इसको घटा सकते हो। इससे अच्छा आप मेलॉक के थ्रू मेमोरी एलोकेशन करो। मेलॉक या कैलॉक दो चीजें होती हैं। ऐसा करने से आप डायनेमिकली मेमोरी क्रिएट कर सकते हो, चाहो तो बढ़ा सकते हो, पांच की वैल्यूज को आठ कर सकते हो या घटा के तीन कर सकते हो या दो कर सकते हो। मेलॉक फंक्शन इनबिल्ट फंक्शन है जो इस हेडर फाइल में पड़ा है, S T D L I B dot H, ठीक है ना। एक सिंगल ब्लॉक बना के दे देगा आपको पांच का। जैसे इसने एरे ने हिस्से किए हैं ना, ये हिस्से नहीं करेगा। जैसे तुमने कहा यार पांच ब्लॉक बना के दे दे ट्वेंटी बाइट्स के, तो वो करेगा फाइव इंटू फोर, अच्छा ट्वेंटी। उसने यहां से लेकर छिहत्तर सौ से लेकर मान लो छिहत्तर सौ बीस तक का एक ब्लॉक क्रिएट किया, इस ब्लॉक का स्टार्टिंग एड्रेस पकड़ा देना है आपको एज ए पॉइंटर। तो इस तरीके से आप मेलॉक फंक्शन को यूज कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने ये लिखा है मेलॉक पांच ब्लॉक बनाने हैं इनटू साइज ऑफ इंट, तो ये चार रिटर्न करेगा कि यार पांच इंटू चार ट्वेंटी का ब्लॉक बना दे। ट्वेंटी का ब्लॉक बना के जो भी वो एड्रेस भेजेगा पॉइंटर, उसका पॉइंटिंग एड्रेस मेरे को पकड़ा दे, पॉइंटर वेरिएबल को पकड़ा दे। तो ये आपका मेलॉक फंक्शन था जो आप एग्जाम में लिख सकते थे। आगे था इज अपर। इज अपर भी एक इनबिल्ट फंक्शन है जो आपके कैरेक्टर को बड़े केस में कन्वर्ट करने के लिए यूज किया जाता है। जैसे आपने लिखा है ए, अगर तुम इज अपर फंक्शन कॉल करोगे, इज अपर फंक्शन इसको अपर केस में कन्वर्ट कर देगा और कैपिटल ए बना देगा। इस अपर, इस, इस अपर फंक्शन को यूज करने के लिए आपको C dive dot H header file को कॉल करना पड़ेगा और ये इसका सिंटेक्स है। आप एक कैरेक्टर इसको दोगे, उस कैरेक्टर की वैल्यू ये रिटर्न करेगा, ठीक है, अपर केस में। इसको यूज कैसे करते हैं अब ये देखते हैं। तो ये हमने प्रोग्राम लिखा है, ये बताएगा कि वो अपर केस में है या नहीं है। तो लेटर ए मैंने बनाया है, ये अपर केस में है, इसको इफ में डाला मैंने। अब अगर ये कंडीशन ट्रू है, क्योंकि अभी ये कंडीशन ट्रू है, तो ये वन वैल्यू रिटर्न करेगा। वन वैल्यू रिटर्न करने से ये इफ चल पड़ेगा और आपका ये मैसेज आएगा percent C is an upper case letter, as you can see your output A is an upper case letter. अगर मैं यहाँ पे स्मॉल एक्स कर देता तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाती और ये जीरो रिटर्न करता। अगर ये जीरो रिटर्न करता तो इफ नहीं चलेगा, एल्स चलेगा और आपका मैसेज आ जाएगा percent C is not an upper case, तो ये मैसेज आ जाता। तो ये आपका प्रोग्राम था अब इज अपर का और ये आपका थ्योरी था लिखने का। अगला टॉपिक था एफ क्लोज। अगर आप फाइल हैंडलिंग करते हो तो फाइल का आप पॉइंटर ऑब्जेक्ट बनाते हो ऐसे, फिर फाइल आप अपनी ओपन करते हो। ओपन करने के बाद इस फाइल को क्लोज करना होता है, तो क्लोज करने के लिए हम एफ क्लोज फंक्शन को यूज करते हैं। एफ क्लोज फंक्शन के साथ आप बस एफ पी पॉइंटर नेम लिख दो, जो पॉइंटर आपने फाइल ओपनिंग में बनाया है, तो ये फाइल आपको क्लोज करने का काम करती है। एफ क्लोज जो है वो एक आर्ग्यूमेंट लेता है और फाइल को बंद करने का काम करता है ये, ठीक है। तो ये आपका एफ क्लोज था। इसी के साथ आपका आई थिंक फोर्थ क्वेश्चन हो गया है, अगर कुछ रहता तो नहीं, नहीं एक मैक्रो रहता है। नीचे क्वेश्चन था, कहता है एक मैक्रो बना के दो जो क्यूब निकाल के दे गिवन नंबर का। तो क्यूब का मतलब क्या होता है? इस क्यूब का मतलब ये होता है कि अगर मैं टू बोलूं तो टू का क्यूब कितना होगा, तो ये हो जाएगा two multiply by two multiply by two, जिसका आंसर आ गया आठ, ठीक है ना। तो ये मैंने क्यूब का मैक्रो कैसे बनता है मैंने वो बताया है, ठीक है ना। उसने वैसे प्रोग्राम लिखने को बोला था, फिर भी मैंने थ्योरी यहाँ पे मेंशन कर दी है, अगर आपने याद करनी होगी तो। तो मैक्रो भी एक पीस ऑफ कोड होता है जो रिप्लेस हो जाता है मैक्रो वैल्यू से। जहां कहीं भी आप कॉल करोगे मैक्रो को, आपके मैक्रो का ये डेफिनेशन वहां पे रिप्लेस हो जाएगा। मैक्रो को हम हैश डिफाइन कीवर्ड से डिफाइन करते हैं और यहाँ पे सेमीकोलन नहीं डालना होता है। मैक्रो एक एक्सप्रेशन को दिया गया नाम होता है। X into x into x को मैंने नाम दिया है क्यूब, ठीक है ना। तो ये मैंने मैक्रो बनाया है हैश डिफाइन। हैश डिफाइन एक सिंबल है जो मैक्रो बनाने की शुरुआत में लिखा लिखा जाएगा। क्यूब एक्स नाम है मैक्रो का क्यूब, और ये एक वैल्यू लेगा एक्स एज ए आर्गुमेंट, और जो भी वो एक्स देगा उसको तीन बार मल्टीप्लाई कर देना, x multiply x multiply x, ठीक है ना। ये मैंने बना लिया। जब मैंने कॉल किया है तो मेन फंक्शन बनाया, एक्स की वैल्यू यूजर से पूछी, जो भी एक्स की वैल्यू उसने डाली वो मैंने यहाँ पे क्यूब एक्स को डाल दी, तो वो थ्री की पावर थ्री हो गया, ठीक है ना। तो three multiply by three multiply by three which returns to twenty seven, और ये आपका ट्वेंटी सेवन आंसर आ गया है, ठीक है ना। तो ये आपके फोर्थ क्वेश्चन का सी पार्ट था। फोर्थ क्वेश्चन थोड़ा लेंथी था आपका। इसी के साथ आपका फोर्थ क्वेश्चन खत्म हो गया है। अब हम शुरू कर रहे हैं अपना फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में उसने पहला प्रोग्राम बोला है आपको कि एक स्ट्रिंग इनपुट करवाओ, ठीक है ना। जैसे आपने स्ट्रिंग इनपुट किया है ignou, कहता है इसका रिवर्स प्रिंट करवा दो, तो ये ये यू आगे आ जाएगा, फिर ओ आ जाएगा, फिर एन आ जाएगा, फिर जी आ जाएगा, फिर आई आ जाएगा। तो मुझे ये चीज़ करके देनी है। लेकिन कहता कोई भी इनबिल्ट फंक्शन आप यूज़ मत करना। S T R L E N function है, S T R R E V function है, जिसकी मदद से आप रिवर्स कर देते हो, लेकिन वो कहता है इनको यूज़ नहीं करोगे। तो देखो मैंने कैसे किया है इसको। तो मैंने क्या किया है, मैंने एक इनपुट स्ट्रिंग वेरिएबल बना लिया है सौ का, कि यार आप जो भी स्ट्रिंग डालोगे सौ से बढ़ेगा तो डालोगे नहीं। फिर मैंने उसको बोला एंटर स्ट्रिंग, और वो स्ट्रिंग यूजर से इनपुट करवा लिया। Let's say your string is ignou, I G N O U. अब इस प्रोग्राम को करने के लिए आपको एक ट्रिक पता होनी चाहिए कि C Language में हर एक स्ट्रिंग के एंड में बैक स्लैश जीरो लगता है, जो नल करेक्टर को रिप्रेजेंट करता है।
तो सबसे पहले मैंने ये देखा कि यार कितने करेक्टर्स हैं इस, इस इसमें। तो कितने करेक्टर्स हैं ये कैलकुलेट करने के लिए मैंने क्या किया है, मैंने किया है जीरो से लेकर लूप चलाई है नल तक की, जब तक नल नहीं आ जाता। और मैंने क्या किया है, लेंथ प्लस प्लस एक एक बढ़ा दिया, तो zero one two three four मेरे लेंथ की वैल्यू फाइव हो जाएगी। मेरे लेंथ की वैल्यू फाइव हो गई। फिर मैंने क्या किया, एक लूप चलाया उल्टा पांच से लेकर जीरो तक का, तो i equal to length, i की वैल्यू पांच हो गई, जब तक जीरो से बड़ी है ये वैल्यू तब तक चलता रहे, और input string i, input string वो वो प्रिंट करता जा। तो ये जीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है। तो पहली बार इसके पास पड़ा था फोर, फोर नंबर पे यू पड़ा, पड़ा था तो इसने यू प्रिंट कर दिया। आई माइनस माइनस हो गया, थ्री हो गया, फिर ये ओ प्रिंट कर देगा, फिर माइनस माइनस हो गया टू, तो वे टू प्रिंट कर देगा, ठीक है ना। तो this is how this program is working, ठीक है। जस्ट सेकंड, ने क्या किया है, आप स्ट्रिंग बनाने जा रहे हो तो आपने क्या किया, एक स्ट्रिंग बनाया है जिसके अंदर आई, जी, एन, ओ और यू पड़ा है, और C Language बाय डिफ़ॉल्ट एक नल जरूर डालेगी आपके स्ट्रिंग के अंदर। तो ये ज़ीरो नंबर पे पड़ा है, ये वन पे, ये टू पे, ये थ्री पे, ये फोर पे, ये फाइव पे। पहले मेरा एक लेंथ वेरिएबल बना है जिसकी वैल्यू शुरू में ज़ीरो है। मैंने ज़ीरो से लेकर string I not equal to zero, यानी कि ज़ीरो से लेकर यहाँ तक का लूप चलाया है, ज़ीरो से लेकर यहाँ तक का लूप चलाया है, और सिंपली मैंने क्या किया है, लेंथ प्लस प्लस, तो ये बढ़ता गया। तो जब ये लूप ख़त्म होगा तो मेरे लेंथ की वैल्यू, लेंथ की वैल्यू फोर होगी। फिर मैंने क्या किया, फोर से लेकर ज़ीरो तक की लूप चलाई है, ठीक है ना। और मैंने क्या किया है, एस टी आर आई, तो पहली बारी मेरे आई की वैल्यू फोर थी, तो फोर नंबर पे क्या है यू, तो यू प्रिंट करेगा। फिर ये माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन होने से ये थ्री हो जाएगा, तो थ्री पे क्या है ज़ीरो, तो ओ सॉरी, तो ओ प्रिंट करेगा, ओ प्रिंट करेगा। फिर टू, टू पे क्या है एन, तो वो एन प्रिंट करेगा। फिर वन, वन पे क्या है जी, तो ये जी प्रिंट करेगा, और फिर लास्ट में ज़ीरो प्रिंट करेगा आई। तो आपके इस ignou वर्ड का उल्टा हो गया है। आई होप आप लोगों को समझ लग गया होगा, ठीक है जी। आगे चलते हैं। इसके बाद हमारा था अगला प्रोग्राम, वो कहता है कि यार फाइल नेम बनाओ और फिर ये मुझे बताओ कि वो फाइल नेम पड़ी है या नहीं पड़ी। तो इसका मतलब ये है, कहता है कि मैं एक लिस्ट बना रहा हूँ, वो कह रहा है कि मैं एक लिस्ट बनाऊंगा, एक लिस्ट पड़ी है नेम्स की जिसके अंदर फाइल वन, फाइल टू और डे वन, ये ये तीनों नाम पड़े हुए हैं। आपने क्या करना है, आपने अपनी डायरेक्टरी के अंदर चेक करना है, आपकी जो डायरेक्टरी है डायरेक्टरी के अंदर चेक करना है कि क्या ये नाम की फाइल पड़ी है या नहीं पड़ी। तो मैंने क्या किया, ये टू डी एरे बनाया है। टू डी एरे मतलब पहले साइज़ खाली है और दूसरा साइज़ फिफ्टी है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये डायनामिक है। तो ये एक दो तीन, तो ज़ीरो वन और टू ये स्ट्रिंग बने। पहले में मेरा आ गया है file one dot T X T, दूसरे में आ गया है file two dot T X T और तीसरे में मैंने अभी day one dot C P P लिखा हुआ है। फिर क्योंकि इसके अंदर तीन चीज़ें थी तो मैंने तीन तक का लूप चलाया यहाँ पे, ठीक है ना। एफ ओपन फंक्शन कॉल किया फाइल नेम आई के लिए, तो फाइल नेम आई मेरे को पहली बारी ये file one dot T X T देगी। फाइल ओपन हुई, अगर फाइल ओपन हुई है तो मैं कहूँगा फाइल एग्जिस्ट करती है और फाइल को बंद कर दूंगा। लेकिन अगर वो फाइल एग्जिस्ट नहीं करती तो एल्स में जाऊंगा और कहूँगा वो फाइल एग्जिस्ट नहीं कर रही है, ठीक है ना। So this is how your program is working, okay, ठीक है ना। तो ये आपका फाइल हैंडलिंग का प्रोग्राम था, ठीक है ना। अगर मैं आपको इसको चला के दिखाऊं तो ये प्रोग्राम था, अगर मैं रन करता हूँ इसको तो ये देखिए day one dot C P P पड़ी है, वन और टू नहीं पड़ी। इसके लिए आप क्या करो, ओपन कंटेनिंग फोल्डर करो करो तो ये देखिए यहाँ पे आपको ये डे वन नंबर फाइल मिल गई, ठीक है ना। ये रही आपकी फाइल। तो अगर आपके पास ये फाइल पड़ी है, ठीक है ना, तो वहाँ पे वो मैसेज दे रहा है आपको भाई ये फाइल पड़ी है, ठीक है ना। और अगर फाइल नहीं पड़ी तो मैसेज दे रहा है फाइल नहीं पड़ी। तो ये आपका प्रोग्राम था फाइल्स वाला। आई होप आप लोगों को समझ लग गया होगा, ठीक है ना। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा था सी पार्ट, जिसमें छोटे छोटे टॉपिक्स थे दोबारा, access modes, array of pointers, automatic variables and size of operators. तो चलते हैं अपने पीपीटी की तरफ, ठीक है। तो पहले था उसने फाइल एसेस मोड्स बोले हैं, ठीक है ना। तो फाइल एसेस मोड्स का मतलब क्या है? फाइल एसेस को मोड का मतलब फाइल ओपनिंग मोड्स ही होते हैं कि जब तुम एक फाइल ओपन करते हो तो वो फाइल ओपन करने का पर्पस क्या होता है, ठीक है ना। जैसे आपके पास एक फाइल पड़ी है A B C dot T X T, तो इसके अंदर क्या आप डाटा रीड करना चाहते हो, क्या आप डाटा राइट करना चाहते हो, आप करना क्या चाहते हो।
तो ये हम जब फाइल ओपन करते हैं ना एफ ओपन फंक्शन से, उसी वक्त बताते हैं कि यार student dot T X T file open करनी है और वो रीड पर्पस के लिए करनी है। तो ये जो पार्ट होता है आपका, ये आपका असेस मोड बताता है कि फाइल को असेस करने का कारण क्या है। हमारे पास C Language में ये छः असेस मोड्स पड़े हुए हैं। अगर आर है तो रीड करने के लिए, ये राइट करने के लिए, ये अपेंड। रीड अगर आपके पास ये फाइल है तो इस फाइल में से जैसे एक नाम पड़ा है ignou, तो इस नाम को तुम सिर्फ रीड कर सकोगे अगर तुम यहाँ से करोगे। इसमें तुम नया नाम अगर किसी यूनिवर्सिटी, डी यू यूनिवर्सिटी को डालने की कोशिश करोगे तो ये रीड मोड नहीं कर सकता। इसके लिए आपको राइट अपेंड मोड यूज करना पड़ेगा। अपेंड मोड पुराने कंटेंट भी रखता है और नए कंटेंट भी डालने, डाल देता है। अपेंड, अपेंड और राइट मोड में क्या डिफरेंस है? राइट मोड आपकी फाइल में से पुराने कंटेंट को हटा देगा और फिर आपको नया नाम रखना, रखने देगा। तो राइट मोड पुराने कंटेंट रिमूव करके नए सिरे से काम करने को कहता है। अपेंड मोड पुरानी फाइल में ही नई चीजें डालने को अलाउ करता है और रीड मोड सिर्फ रीड करने के काम करता है। फिर आर प्लस, डब्ल्यू प्लस और ए प्लस, ये एक्स्ट्रा परमिशंस देते हैं, एक्स्ट्रा पावर्स देते हैं। अगर आपकी ये student dot T X T file ना पड़ी हुई तो क्या होगा? रीड मोड एरर देगा, राइट मोड फाइल बना देगा और अपेंड मोड भी फाइल बना देगा। लेकिन आर प्लस, आर प्लस क्या करेगा? ये रीड राइट अपेंड तीनों फीचर दे देगा, लेकिन आप नया कंटेंट ऐड नहीं कर सकोगे फाइल के अंदर। ओके, ऐड कर सकोगे सॉरी, लेकिन फाइल अगर नहीं पड़ी तो ये एरर मैसेज दे देगा, नल पॉइंटर दे देगा। सिमिलरली डब्ल्यू प्लस और ए प्लस हैं, और ये सारे बेसिकली कैरेक्टर फाइल्स को टारगेट किए गए हैं। लेकिन अगर आपने बाइनरी फाइल बनाई है तो आप इनको नाम चेंज करके आगे बस बी लगा दीजिए, आर बी लगा दीजिए, तो ये बाइनरी फाइल बन जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना असेस मोड्स को क्वेश्चन था। अब अगला था हमारा एरे ऑफ पॉइंटर्स। आप एरे बनाते हो, ठीक है ना। जब हम एरे बनाते हैं, जब हम एरे बनाते हैं, जब हम एरे बनाते हैं तो ये एरे बनता है जीरो वन टू, और इसमें हम डाल सकते हैं डाटा लाइक फाइव सेवन नाइन। ये कहता है आप एरे बनाओ और इसके अंदर एड्रेसेस स्टोर करो। जैसे कि ये आप ए बी सी वेरिएबल बना के बैठे हो जिसके अंदर टेन, ट्वेंटी और थर्टी वेरिएबल हैं, इनके एड्रेसेस हैं, ठीक है ना। मैं एड्रेसेस अज्यूम कर रहा हूँ लेट से two thousand, two thousand four and two thousand eight. कहता है create an array which can hold these addresses, यानी कि टू थाउजेंड, टू थाउजेंड फोर और टू थाउजेंड एट। तो ये जो होगी ये पॉइंटर एरे कहलाएगी। इसके लिए आप एरे बनाते हुए बस आगे स्टार डाल देना, एरे बनाते हुए बस आपने आगे स्टार डाल देना है, ठीक है ना, यहाँ पे स्टार डाल देना तो आपका काम हो जाएगा। तो तीन का एरे बना है, जीरो पे ए का एड्रेस, वन पे बी का एड्रेस और टू पे सी का एड्रेस, और फिर मैंने लूप लगा के इन एड्रेसेस को और इन वैल्यूज को प्रिंट करवा लिया है, and this is the output that that is there. Okay, तो ये आपका एरे ऑफ पॉइंटर्स है, ठीक है। अगले टॉपिक पे चलते हैं। अगला टॉपिक था हमारा ऑटोमेटिक वेरिएबल्स। जब भी हम किसी फंक्शन के अंदर काम कर रहे होते हैं, जैसे मेन फंक्शन है, तो इसके अंदर तुम जितने भी वेरिएबल बनाते हो, इसके अंदर तुम जितने भी वेरिएबल बनाते हो, जस्ट अ सेकंड, इसके अंदर आप जितने भी वेरिएबल बनाते हो मेन फंक्शन के अंदर, जैसे आपने ए वेरिएबल बनाया है, अगर आप किसी दूसरे फंक्शन के अंदर जाते के अंदर जाते हो, लेट्स से ऐड फंक्शन के अंदर जाते हो, तो ये वेरिएबल यहाँ पे यूटिलाइज नहीं हो सकता है। Automatic variables are the variables which are automatically created when you enter inside the block and automatically deleted when you move out of the block. By default, all the variables inside the functions are the automatic variables. अब मैंने यहाँ पे ये टेस्ट फंक्शन बनाया है, उसके अंदर एक एक्स वेरिएबल बनाया है, तो टेस्ट फंक्शन के अंदर एक एक्स वेरिएबल बना है जिसकी वैल्यू टेन है। ये आपका टेस्ट फंक्शन है। जब आपने मेन फंक्शन कॉल किया और टेस्ट फंक्शन कॉल किया तो ये कंट्रोल ऊपर गया, ये ब्लॉक बना, मेमोरी क्रिएट हुई। जब आप यहाँ से वापस आओगे तो ये वैल्यू डिलीट हो जाएगी। क्योंकि डिलीट हो जाएगी तो अगर तुम यहाँ पे प्रिंट कराने की कोशिश करोगे तो एरर आ जाएगा, क्योंकि एक्स आपका एक्सेसिबल नहीं है। ये आपके ऑटोमेटिक वेरिएबल्स है। ऑटोमेटिक वेरिएबल्स को हम लोकल वेरिएबल्स या स्टैक वेरिएबल्स भी कहते थे, कहते हैं, ठीक है ना। हर एक फंक्शन के अंदर बनते हैं ये। तो ये आपके ऑटोमेटिक वेरिएबल्स थे। फिर आ गया साइज ऑफ ऑपरेटर। सीधी सी बात है, ये लास्ट टॉपिक था, लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपने एक वेरिएबल लिया है int a और उस ए के अंदर वैल्यू डाल दी है टेन, तो इस ए ने कितनी मेमोरी ली है ये पता करने के लिए आप साइज ऑफ ऑपरेटर को यूज कर सकते हो। साइज ऑफ ऑपरेटर ए का साइज बताएगा। इंटीजर C Language में चार बाइट्स लेता है, ठीक है ना। तो इसका आंसर आपको चार बाइट्स मिलेगा। कैसे यूज करना है, ये आपने एक इंटीजर वेरिएबल बना दिया है विद एनी वैल्यू। फिर आपने क्या करना है, साइज ऑफ और int या उस वेरिएबल का नाम लिख दो ए, तो ये बता देगा कि कितनी मेमोरी लेके बैठा है। इसका आंसर आना चाहिए चार बाइट्स। ओके, तो साइज ऑफ ऑपरेटर है। साइज ऑफ यूनरी कहा जा सकता है। क्यों यूनरी कहा जा सकता है? क्योंकि ब्रैकेट के अंदर ही एक आर्ग्यूमेंट ही लेता है, ठीक है ना। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो गया है। I hope आप लोगों को मेरी वीडियो समझ आई होंगी, ठीक है। आज की वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। See you in the next video. Cheers.